और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, सुपर ब्रेकिंग न्यूज इस वक्त की जान लीजिए आप।
फैसला लिया है बच्चों के हितों को देखते हुए।
इस समय दसवीं और बारहवीं की कापियों का मूल्यांकन जारी है और मूल्यांकन के समय कई छात्रों द्वारा लिखी गई कई उत्तर पुस्तिकाओं को देखकर परीक्षकों का सिर चकरा जा रहा है। टीचर्स को कापियों में अजीबोगरीब तरीके से लिखे उत्तर मिल रहे हैं। कई छात्रों ने अपनी कापियों को ऐसे जवाब लिख रखे हैं जिन्हें जांचने वाले टीचर अपनी हंसी रोक नहीं पा रहे हैं। कोई उत्तर की जगह गाना लिख रहा है तो कोई संता बंता के चुटकुले, तो कई छात्र तो अपनी इंस्टाग्राम और फेसबुक की आईडी तक लिखकर भेज दिए हैं। जानकारी के मुताबिक कोई बोर्ड परीक्षा खत्म होने के बाद बांदा में दो कॉलेजों में कड़ी सुरक्षा के बीच मूल्यांकन का काम जारी है, जिसमें से कई छात्रों के सवालों पर जवाब पढ़कर टीचर हैरान है। कुछ जवाब पढ़कर तो वो अपनी हंसी नहीं रोक पा रहे हैं। कोई कोई छात्र अपनी कॉपी में गाना लिखे, कोई चुटकुले लिखे हुए हैं। बांदा जिले में दसवीं के एक छात्र ने अपनी कॉपी में उत्तर की जगह भावुक संदेश लिख डाला। उसने लिखा, माँ बीमार रहते ही कड़ी मेहनत करके मुझे पढ़ा रही है, प्लीज सर मुझे पास कर देना, मेरे फेल होने का गम मेरी माँ बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। वहीं बारहवीं की एक छात्रा ने लिखा कि मैं फेल नहीं होना चाहती, मेरे दादा बहुत बीमार हैं, अगर वो फेल हुए तो घर वाले मेरी शादी कर देंगे और मैं पढ़ना चाहती हूँ। कॉलेज के प्रिंसिपल मिथिलेश पांडे ने बताया कि कड़ी सुरक्षा के बीच कापियों का मूल्यांकन कार्य चल रहा है और विभाग द्वारा जारी निर्देशों का पूरा पालन किया जाएगा। हमारे यहाँ दस कमरों में तीन दर्जन शिक्षकों द्वारा कापी जांची जा रही है। सुबह दस बजे से पाँच बजे तक मूल्यांकन का काम होता है। वहीं जिला विद्यालय निरीक्षक ने बताया कि पूरी निगरानी के तहत कापियों के मूल्यांकन का काम किया जा रहा है। बच्चों को अपनी कापी में अजीबोगरीब उत्तर लिखने पर बोले कि बच्चे कुछ न कुछ लिखते रहते हैं, हालांकि उनका नाम हम ओपन नहीं कर सकते, पहचान छुपाई जाती है। और वहीं बिहार बोर्ड ने जो छात्रों से वादा किया था वो सभी बोर्डों से पहले बिहार बोर्ड का रिजल्ट जारी करेगा, तो उसने करके दिखा दिया। जी आप सभी को बता दें कि बारहवीं के नतीजे 24 मार्च को जारी कर दिए गए हैं और इसी के साथ बिहार बोर्ड ने एक नया रिकॉर्ड भी बना लिया, जो कि इतने कम समय में आज तक किसी ने भी बोर्ड का यह कारनामा करके नहीं दिखा पाया है। यदि आप भी अपने बोर्ड से संबंधित सभी जानकारी सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। धन्यवाद।